दुआएं मिलें या बद दुआएं मिलें ये तो उसके कर्मों के पीछे है लिन वावाई भी मिले संसार में तो उसकी वैल्यू क्या है ओ तो शरीर छोटता है, सब वावाई छोट जाती है फिर कही अलग जनम लेता है जाकरके और वावाई किस से मिल रही है ये भी तुझेरा सोचे है क्या मूर्चित लोगों से आपको तालिया मिल रही है तो इन तालियों की क्या वैल्यू है और जागरित एक महापुरुष्टे भी आपको सुनने को मिल जाए शब्द की वाहा तो आपका जीवन धन्न हो जाए तो ये महापुरुष्ट या संत की जबान से आपके प्रती वाहा निकले तभी जब जाके आपने कोई शुद्ध काम किये हो परमात्मा की भजन किये हो परमात्मा की शर्ण ली हो संतों को प्रीम किया हो तो उनके मुझे वाह मिलती है जनक रिशी की तरह आप बने हो प्रलाद महराज की तरह बने हो धुरु महराज की तरह बने हो तो पूरे ब्रह्मान के संतों के मुझे और भगवान के मुझे भी वाह शब्द निकलता है और उस वाह शब्द की कीमत है लिए पूरे संसार के मुर्चित लोग भी आपको वा वा शाबास शाबास तो उसकी क्या वहल्यू है उस शाबासी की इसलिए सत्कर्म कीजिए सत्कर्म का फल सचा आता है और सचा फल जो आता है उससे आप बुरे काम तो करी नहीं सकते उसको तो भगवान को यारपन करते हैं फिर आप सत्कर्मों में उसको लगाते हैं तो तब भी करते हैं मन को प्रसंद करते हैं अपनी इंद्रियों को कंट्रोल करते हैं मौन नपे तुले सब बोलते हैं जरुत जितनी है उतना बोलते हैं जो बोलते हैं भगवान की भगवत भावित होकर बोलते हैं ता आप मौनी हैं खड़ेश्वरी बावा की तरह मौनी बनने की आवश्रक्ता नहीं है जिन खड़ेश्वरी महाराज का ध्यान चिलम सिग्रेटों में लगा है मान प्रतिष्टा पाने में उलजा है या कोई छोटी मोटी भौतिक सिद्धी प्राप्त करने के लिए अपने शरीर को कश्ट में बना रखा है वो आवशकता नहीं है भावशन शुद्धी जो आपके भाव भाव क्या है? आपके विचार आपके विचार, आपकी भावना जब शुद्ध होगी तो मन प्रसन्द होगा आपका जब होगी जब आपने कुछ शुद्ध कर्म किये होंगे शुद्ध कर्म करने से भावना शुद्ध होती है प्रेम करने से भावना शुद्ध होती है सत कर्म करने से भावना शुद्ध होती है दान पुर्ण करने से भावना शुद्ध होती है किसी की मदद करने से भावना शुद होती है सत्संग का हनंद लेने से भावना शुद होती है शास्त्रों की शरण लेने से भावना शुद होती है भगवान की शरण में जाने से ये भावना शुद होती है और भगवान की शरण में लेना नहीं चाहते तो कैसे शुद्ध हो, कैसे फिर मन परसंड न हो, मन को परसंड करना है तो भावना को शुद्ध कीजिये, भावशन शुद्धीर, भगवार तो विचार शुद्ध होंगे, तो उसको कहा है मन का तप, विचार मन के अंदर उठते हैं, बिचार मन के अंदर उठती तो आपके बिचार शिद्ध उठें तो मन पुरसन होता है अशिद्ध उठें तो मन मलीन होता है मन मलीन होगा तो मलीन काम करवाएगा मलीन ता में आपको कश्ट होगा यद करोसी यदशनासी यज्जुहोसी ददासियत यत पश्यसी कौन्तियो तद कुरू सुमदर पड़म तो आपकी भावना शुद्ध होगी आपकी विचार शुद्ध होगी तो आपके कर्म व्यवहार शुद्ध होंगे और शुद्ध ता का फल शुद्ध आता है और वो अने को शुद्ध कर्म करवाता है वो भगवान की कर्म करवाएगा भगवान की सेवा करवाएगा शुद्ध फल आपके शुद्ध कर्मों का शुद्ध फल शुद्ध तामें जागा और भगवान से अधिक शुद्ध कोने वो भगवान को अरपन हो जागा अर्जुन के हिर्दे में प्रशनत उठा होगा कि भगवान आप कहता रहें लेकिन ऐसा करने से क्या होगा अर्जुन के मन में प्रसंत उठा होगा और भगवान ने इस प्रसंत को भाप लिया होगा जो हम भाप थे हैं आप भाप थे हैं तो क्या भगवान ने नहीं भापा होगा बाप लिया इसलिए उन्होंने तुरंती एक दूसरा इसलोक कहा वो है स्लोक नंबर चल करके 28-20 स्लोक नवे अध्यागा आईए तो इस स्लोक के प्रांगण में चलते हैं जिससे आपको ऐसा करनेगा फल विदित हो जाए भगवान कह रहे हैं कि शुवा शुभ फले रेवम मोक्ष से कर्म बंदन है हे अरजुन ऐसा करने से यानि जो तू कुछ करता है खाता है हवन करता है दान करता है तब करता है ये मुझे आरपन कर इनका फल मुझे आरपन कर ऐसा करने से हे अरजुन जो शुब और आशुब का जो फल मिलेगा उससे तो मुक्त हो गया आगा तो यहाँ पर हमको शुब और अशुब कौन से फल हैं ये जानना चाहिए हम शुब फल तो उसको कहते हैं अपने जीवन का शुब फल मिले कि हम देव लोकों में चले जाएं ये तो शुब हुआ तो फिर हम दान पुर्ण करते हैं शुब कर्म करते हैं देवताओं को प्रसंद करने के लिए हवन भी करते हैं लिए जो भी क्रिया करते हैं हम देवताओं की प्रति करते हैं स्वर्ग लोग पाने के लिए शुब पाने के लिए उचे लोग पाने के लिए उचा पद पाने के लिए उचा रूप बल पाने के लिए उंचे भोग पाने के लिए यह हम कारी करते हैं तो हमको ऐसे कर्म करते करते ऐसे पुर्ण कर्म करते करते स्वर्ग तो मिल जाता है उंचे लोग तो मिल जाते हैं लिए उंचे लोगों में जो हमारे पुर्ण कर्मों का अभा हो जाता है बोग करते करते, उच्छे लोगों में जा करके बोग करते करते, जब अभा हो जाता है पुर्ण कर्मों का, जब पुर्ण कर्म जीरों हो जाते हैं, तो हमको वापिस नीचे गिरना पड़ता है, नीचे फिराना पड़ता है मरत लोक में, ये मनुष्य लोक में, मनिश्य बनने के लिए या कभी कोई अपराद कथा हो गई हो तो सुर और कुत्ते बिल्ली भी बनना पड़ सकता है कहते हैं कभी कभी देवताओं का पत्न हो जाता है कोई शाप वस्तों उनको ब्रक्ष भी बनना पड़ता है इंद्र के अंग में शरीर में एक सहसर एक हजार भग हो गई थी आपको ये कथा याद होगी गोतम रिशी के शाप से इंद्र गोतम रिशी की पत्नी सुन्दर थी गोतम रिशी बड़े तपस्वी है उनका तप भंग करने के लिए उनकी पत्नी का सील भंग करने के लिए सत्य वरत धर्म नष्ट करने के लिए इंद्र गोतम रिशी का जैसा ही वेश बना करके नीचे उतरे प्रत्वी पर साथ में चंद्रमा को भी लिया उनको मुर्गा बनाया आदी रात पर मुर्गा ने वाम दी मुर्गा ने बाम लगाई कुकडू कू की आवाज करी रिशी जाग गए क्या रे ब्रह्म मुर्थ हो गया ब्रह्म मुर्थ में रिशी मुनी जागते हैं क्योंकि वो एक सुन्दर बेला है भजन करनी की चार से छे बजी तक का जो समय है ये बड़ा जैसे सुनेरी आउसर है भजन करने वालों के लिए इसमें कुछ उपलब्दी होती है रिशी जी जा गए गंगा नदी में इसनान करने नित जाते थे ऐसे ही गए अपनी दोती उठा करके लिए गंगा मैया ने बोला कि ठेरोरिशी तुम इसनान करने आये हो आदी रात पर आदी रात्री में सारे जल के अंदर सारे जीव सोये हुए है अभी आदी रात्री है और तुमारे घर वापिस जाओ तुमारी पत्नी को कोई दूशित कर रहा है गोतम रिशी तुरंट वापिस आए उन्होंने देखा कि पत्नी का चरित्र भंग करने के बाद इंदर जो है गोतम रिशी जैसा ही बना हुआ पत्नी के साथ में है गोतम रिशी ने कहा कौन है तू तो रिशी का पावर है इंद्र ने कहा मैं इंद्र हूँ गोतम रिशी ने शाप दिया कि अरे दुष्ट किसी की पतिवर्ता नारी को चलना ये तो अधम से अती अधम काम है मैं तुझे शाप देता हूँ जा तेरे शरीर में एक सहसर भग पैदा होंगी योनी इस्त्री की जो योनी होती है जन्ने इंद्रिया इंद्र को शाप लगा उनके शरीर में एक सहसर भग हो गई थी अब ये किस मूँ से इंद्राश्टन पर जाकर बैठें तो कहते हैं कि कमल पत्तों में कमल पत्तों के आड में छुपे रहे एक हजार वर्ष तक लक्षमी जी क्रपा से उनका रोग निवारन हुआ था अहिल्या को विशाप दिया कि तु अपने पती को नहीं पहचान सकती इतना नहीं पहचान सकती कौन तेरे साथ है तेरा पती है या कोई दुष्ट है बेशक चाहे उसने मेरा जैसा बेशदारन किया नहीं भावना तो उसी की थी मेरी तो नहीं थी तो उस भावना अपनी पती की भावना को नहीं पहचानती इसलिए मैं शाब देता हूँ अहिल्या तु पत्थर की हो जाओ पत्थर की बनी रही थी शुरी राम की कृपा से तरी थी बेटी थी उनकी अंजनी उनको भी शाब दिया कि तू क्या करती थी तेरी मा के साथ इतना चल हो रहा था और तू चुप रही क्रोध तो क्रोध होता है महाराज क्रोध में आदमी को कुछ नहीं दीखता है अंजनी निर्दोष उसको भी शाब लग गया कि तुझे भी क्वारी को संतान होगी तो भगवान की कृपा से है सब कुछ होता है करम इसके पीछे होते है फल भगवान के हाथ में होता है ऐसा फल देना था भगवान को ओई अंजनी क्वारी से बजरंग बली हनमान जी महाराज प्रगट होए थे कथा का बड़ा आनंद है तो इस शुभ फल क्षीने पुढ़नी मर्त लोकम विषन्थे तेतं भुक्त्वा स्वर्ग ने कहा गीता में कि जब इन देव लोगों में भी पुर्ण क्षिन हो जाते हैं तो आत्मा को वापिस नीचे गिरना पड़ता है जनम्रण जराब्यादी और फिर जाके इस संसार में ही गता गतम कभी फिर पुर्ण करती है अपनी पिछले संसकारों के कारण होश के कारण अभ्यास के कारण और फिर उपर चली जाती है फिर वहां भोग करती है लंबे लंबे देव लोगों में फिर पुर्ण क्षिन होने फिर नीचे गिरती है और अशुब तो हैं अशुब जो है संसार की भोग हैं नरक के भोग हैं इस सब अशुब है देव लोगों कि शुब कहा है क्योंकि वो उच्छ स्थर के हैं यह निम्न इस्थर के हैं तो निम्न इस्थर को हम अशुब कहते हैं और उच्छ स्थर को शुब कहते हैं लिए कनिया कहता है कि हे अरजुन तो यह शुब और अशुब दोनों से मुक्त हो जागा मुझे अरपन करने से मुझे कर्मों का फल अरपन करने से जो कुछ खाता है उसको अरपन करने से जो कुछ दान देता है उसको अरपन करने से जो कुछ हवन करता है उसको अरपन करने से जो कुछ तप करता है उसको अरपन करने से उनका फल अरपन करने से तो शुब और अशुब दोनों से ही, दोनों फलों से मुक्त हो जाएगा और दोनों फलों से मुक्त होने का मतलब ही है कि भगवान की प्राप्ति कर लेना वैकुंट की प्राप्ति कर लेना देवताओं का पूझना करने वाला कभी बैकुंट की प्राप्ति नहीं करता है ये धर्ती से मुक्त हो सकता है देवलोगों में जा सकता है ये सबसे बड़ा उसको पुरुषकार मिलता है तो वह फिर लंबे-लंबे भोग करता है और जब उसके पुर्ण खिण होते हैं तो फिर वापिस नीचे गिरता है ये गता-आगतम गता अगतम मने आना गता मनी जाना ये जाना-ाना उसका लगाई रहता है काम कामाला भनते अपनी काम भोग वाशनाओं की इच्छा की कारण ऐसा होता है तो शुब में चला जाता है फिर वापिस अशुब में आ जाता है कभी नीचे नरकलों को तो चला जाता है कभी कुत्ते बिल्लियों में चला जाता है अशुबों में चला जाता है अशुख फलप्राप्त हो जाता है कोई भी नहीं चाहता सुवर बनना सुवर की योनी अशुख है विश्टा खानी पड़ती है या कुट्टे विल्ली या गदे घोडे कौन है जो गदा बन करके या गोडा बन करके बजन डोता रहेगा दिन जिंदगी भब गोडे के जबाडे में मुह में नकेल लगा देते हैं दो नुतर्प को लोहे की सांकर लगा देते हैं और जटका दे दे के चल मेरे बेटे चल मेरे बेटे थोड़ी हरी घास खिला देते हैं थोड़ा चणे का दाना खिला देते हैं और दो दो जणे बैटके दोडा आते हैं मुह जटका लगता है तो विचारा ऐसे करता है वो सबस्ता है ओड़ा तयार हो गया उसको दर्द होता है तो सर उंचा करता है आओ यह घदा है विचारा उसके कमर रीड केटी दुख जाते है जिन्दिकी पर के लिए धनुस की तरह दुनिया बर का बोजलाद देते हैं या फिर दो कुंटल का आदमी बैठ जाता है उस पहले पीछे से लौद मारता रहता है लकडी मारता है चल चल मेरे चल दुली राम चल दुली राम यह आशो भी होनी है आदमी का पतन होई तो इनमें जाना पड़ सकता है तो शुब हैं और अशुब हैं यह संसार के देव लोकों की तरफ उचे लोग जो हैं गह लोग जन लोग मह लोग तप लोग ब्रहम लोग स्वर्ग लोग यह उचे लोग हैं उपर प्लाइनिटेरी सिस्टम में साथ डिविजन्स कियें उचे लोकों के और नीचे भी साथ लोग साथ डिविजन कियें तल वितल सुतल तलातल रसातल पात आलिक्ष्य दि तो इनको उच्छूब हैं और वह शूब हैं तो कि तेनी बड़ा शूब कारिय कर रहे हो हैं क्या कर और वजी मैं इंद्र रं करना हुँ इंद्र वरुन यह हो तिया आपके लिए इंदर देव मेरे लिए नहीं है